नमो नमः सर्वेभ्यः। विद्यार्थियों, आज हम कक्षा आठवीं की पाठ्यपुस्तक रुचिरा भाग तीन से पाठ ग्यारह सावित्रीबाई फुले पाठ का आज हम अध्ययन करेंगे। विद्यार्थियों, प्रस्तुत पाठ बालिका शिक्षा क्षेत्र का नेतृत्व करने वाली महिला सावित्रीबाई फुले के योगदान पर केंद्रित है। उपरि निर्मितं चित्रं पश्यत। ऊपर बने हुए चित्र को देखिए। विद्यार्थियों, यहाँ पर ये चित्र दिया है। यहाँ पर मार्ग पर एक महिला जा रही है और कुछ बच्चे उस महिला के ऊपर धूल, पत्थर इत्यादि फेंक रहे हैं। इदं चित्रं कस्याश्चित् पाठशालायाः वर्तते। यह चित्र किसी पाठशाला का है। इयं सामान्य पाठशाला नास्ति। इयं यह कोई सामान्य पाठशाला नहीं है। इयमस्ति महाराष्ट्रस्य प्रथमा कन्या पाठशाला। यह महाराष्ट्र की पहली कन्या पाठशाला है। एका शिक्षिका गृहात् पुस्तकानि आदाय चलति। एक शिक्षिका अपने घर से पुस्तकें हाथ में लेकर चलती है। मार्गे कश्चित् तस्याः उपरि धूलिं कश्चित् च प्रस्तरखण्डान् क्षिपति। रास्ते में चलते हुए कोई उस पर, किस पर? उस महिला शिक्षिका पर धूल तो कोई पत्थर फेंकता है। प्रस्तर प्रस्तर खंडान अर्थात पत्थर के टुकड़े उस महिला पर छिपति अर्थात फेंकता है। परम सा स्वदृढ़ निश्चयात् न विचलति, परंतु वह महिला दृढ़ निश्चय से विचलित नहीं होती है। स्वविद्यालये कन्याभिः सविनोदम् आलपन्ती सा अध्यापने संलग्ना भवति। वह महिला शिक्षिका अपने विद्यालय में बालिकाओं के साथ हँसी मजाक के माध्यम से वह उन्हें पढ़ाने लग जाती है। तस्याः स्वकीयम् अध्ययनम् अपि सहैव प्रचलति। उसकी खुद की पढ़ाई यानी उस महिला शिक्षिका की पढ़ाई भी साथ साथ वह करती है। वह अपनी पढ़ाई भी करती है। केयम महिला, कौन है ये महिला? अपि यूयमिमां महिलां जानीथा, क्या आप इस महिला को जानते हैं? इयमेव महाराष्ट्रस्य प्रथमा महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फूले नाम दिया। क्या आप इस महिला को जानते हैं? वह महिला है महाराष्ट्र की प्रथम अध्यापिका, जिनका नाम है सावित्रीबाई फूले। यानी कि विद्यार्थियों, महाराष्ट्र की प्रथम महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फूले हैं। यह पाठ सावित्रीबाई फूले पर ही केंद्रित है। जनवरी मासस्य तृतीये दिवसे 1831 1831 तमे ख्रीष्टाब्दे महाराष्ट्रस्य नायगांव नाम्नि स्थाने सावित्री अजायत। यानी कि विद्यार्थियों, तीन जनवरी सन 1831 में महाराष्ट्र में नायगांव में इनका जन्म हुआ था। तस्या माता लक्ष्मीबाई पिता चा खंडोजी इति अभिहितो। उनकी माता का नाम लक्ष्मीबाई तथा पिताजी का नाम खंडोजी दीक्षितान यह कहा कहा गया है, यह बताया गया है। नववर्ष देशीया सा ज्योतिबा बा नववर्ष देशीया सा ज्योतिबा फूले महोदयेन परिणीता। यानी कि विद्यार्थियों, नौ वर्ष की उम्र में उनका विवाह ज्योतिबा फूले महोदय से हुआ। सो अपि तदानीं त्रयोदश वर्षकल्पः एव आसीत्। वह भी कौन? ज्योतिबा फूले महोदय भी उस समय तेरह वर्ष के ही थे। यतो ही सः स्त्री शिक्षायाः प्रबलः समर्थकः आसीत्। वे वे कौन? ज्योतिबा फूले, जो सावित्रीबाई फूले के पति हैं, वे भी स्त्री शिक्षा के प्रबल समर्थक थे। यतो ही सः स्त्री शिक्षायाः प्रबलः समर्थकः आसीत्, अतः सावित्र्याः मनसि स्थिता अध्ययनाभिलाषा उत्साहं प्राप्तवती। इसलिए सावित्रीबाई फूले के मन में स्थित जो पढ़ने की इच्छा थी वह और भी प्रबल हो गई और उत्साह को प्राप्त हुई।
इतः परम साग्रहम आंग्ल भाषाया अपि अध्ययनं कृतवती। और सावित्रीबाई फुले के पति भी स्त्री शिक्षा के प्रबल समर्थक थे। इससे जो है सावित्रीबाई फुले बहुत ही खुश हुई, प्रसन्न हुई। और इसके बाद उन्होंने आग्रहपूर्वक मन से अंग्रेजी भाषा का उन्होंने अध्ययन किया। तो विद्यार्थियों, आज हमने आपकी पाठ्यपुस्तक रुचिरा भाग तीन से पाठ ग्यारह सावित्रीबाई फुले पाठ का आज हमने अध्ययन किया। अगले भाग में हम इससे आगे के पाठ की पाठ का अध्ययन करेंगे। धन्यवादः।